अगर आप इस बार बूट का एक्जाम देने वाले हैं तो ये वीडियो आप स्टार्टिंग टू इन तक देखें बहुत ही बहतरीन वीडियो क्योंकि आज किस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं पांच ऐसे प्रमुक लक्षन जो सिर्फ पाया जाता है टौपर यानि जो पढ़ने में बहुत तेज होते जिसे मं लीजे कि आपने कितावे उठाई टक एक है आपने कितावे लिए और पढ़ना अपने स्टार्ट किया और आप आप और गंटा पढ़रे हो और कोई बच्चा छे घंटा पढ़कर आपसे अच्छे मार्स ला रहा है जाए आपने आठ गंटे पढ़ाई की दस गंटे पढ़ाई की बारा गंटे पढ़ाई की फिर भी आप टेस्ट में नाम नहीं आ रहा है तो यह पांच ऐसे प्रमुक लक्षन क्या है जो सिर्फ टॉपर में पाया जाता है और आप कितना भी पढ़ते हो फिर भी आप टॉपर की लि क्या खाका राता है जो इतने अच्छे मार्स लाता है और मैं दिन दिन बर पढ़ रहा हूं मैं दिन दिन बर पढ़ रही हूं फिर भी लड़का सोचता है लड़की सोती है और मैं इतना पढ़ रहा हूं पढ़ रही हूं फिर भी मैं टॉपर क्यों नहीं बन पाता हूं मैं क् इस तरह के सवाल आपके mind के अंदर है और मैं आपको आज की इस वीडियो में बहुत भेथरी ढंग से motivate करने वाला हूँ और मैं आपको बताने वाला हूँ वो पाँच प्रमुक राज जो सिर्प topper के अंदर ही पाया जाता है आपके अंदर नहीं पाया जाता है यही रिजन है कि आपका testing में number काम आता है यही reason है कि आप top 10 में सामिल नहीं हो पाते हैं यही reason है कि सायद आप board के exam में भी अच्छे marks ना लाओ तो इन 5 लक्षनों को आपके अंदर नहीं है और जो एक तौपर स्टूडेंट में रहता है जी सबसे प्रमुख लक्षन जो आपके अंदर नहीं है और आपके अंदर नहीं होने के बाब जूद भी एक तौपर स्टूडेंट में रहता है पहला लक्षन जो आज से इस लक्षन को सुधारना है और इस काम को करना है और इसके वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईएगा कि आपने पांच लक्षनों में से वैसे कितने लक्षन को सुधा रहा है पहला लक्षन जी हां सवेरे लेट से उठना और रात्री में लेट से शोना देखिए ये सबसे बहुत ही खराब लक्षन है एक भहतरी न स्टूडेंट में जिस जो बहुत भहतरी नंग से पढ़ रहा है जिसकी पढ़ाई बहुत अच्छी है वो बच्चा कभी इस तरह का काम नहीं करेगा वो सुबा चार बजे साड़े चार बजे पौने पांच बजे उड़ जाता है वैसे तो मैं चार बजे आपको एडवाईज करूंगा लेकिन जो कमजोड स्टूडेंट है जिनकी पढ़ाई अच्छी नहीं है जो लगता है कि वो टौपर नहीं बन सकते या जो जिन्नोंने पहले हार बाहईल दिये वैसे स्टूडेंट क्या करते है लेट से सो तो सबसे खराब लक्षन यहीं है जो कभी भी यह होनहार चात्र में कभी नहीं पाया जाएगा होनहार चात्र कभी लेट से नहीं सोईगे दस साधे-दस मैक्सिमम हो जाए तो ग्यारा बजे तक सोना वैसे तो मैं एडवाइस दूगा कि दस बजे आप सोईए लेकिन और उपिने की बात करें तो मैं चार बजे से बोलता दूट आराम से दस बजेला बैच पर जाएंगे क्यों क्यूंकि उसको 9 विजे तक सोना है 8 विजे तक सोना है सबसे गंदी लक्षन यही है सबसे खराब लक्षन यही है इसके लिए आपको क्या करना होगा कि सबेरे आप सोएं सबेरे कब सोए मैं रात में आपको तो यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए बहुत ही मज़ेदार होने वाला है पहला लक्षन कि जब भी जब भी आप सोए सबेरे सोए और उठे तो लेट से ना उठे सबेरे उठे सबसे प्रमुक यह फॉस्ट यह फॉस्ट इंपॉर्टेंट एडवाइस बहुत ही ज्गाइब काम आने वाला ह्या है चलिए दूसरा हो गया सक्कुसरे इंपॉर्टेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है ठीक है देखिए पहला दूसरा लक्षन दूसरा लक्षन आप समझिएम यह काम आप नहीं कर रहे हो मुझे पता है 12th का बैच शुरू हो गया, 11th का बैच शुरू हो गया, 10th का बैच शुरू हो गया, सीबेसी का बैच शुरू हो गया, जो भी है, सारे बैचे शुरू हो गया, आपने अपनी पढ़ाई भी शुरू कर दी, आपने एका चेप्टर खतम भी कर दिया, क्या आपने कभी कोशिश क किया है कि हमें time table के according पढ़ाई करें किसी दिन 4 गंटे किसी दिन 6 गंटे किसी दिन 8 गंटे किसी दिन 2 गंटे 3-4 दिन तक सो हैं कुछ नहीं पढ़ा तो क्या एक होनाहार चात्र की यही यही अच्छी निसान तरह नहीं है कि अब मेरे इसाफ से चलो जैसे किसी दिन आप पढ़ाई कर रहे हो आठ गंटे किसी दिन छे गंटे किसी दिन दस गंटे किसी दिन बारा गंटे क्या खाना भी ऐसे करते हो किसी दिन दस रोटिया किसी दिन बारा रोटिया किसी दिन चार रोटिया किसी दिन दो रोटिया किसी चार पास दिन तक खाना नहीं कहते हो यह कैसे पॉसिबल है क्या सास लेने में भी एसी खंजूसी करते हो किसी दिन पूरा खीच रहे है छोड़े खीच रहे है नहीं पूरा एकदम किसी दिन थोड़ा धरो एसे ब्राम देब बाबा वला किसी दिन दो तीन दिन तक सास ही नालो कि ठॉसिबल जब आप सास टाइम पे लेते हो एक टाइम टेबल के कॉरडिंग जब आप खाना टाइम पर खाते हो जब आप सब चीज एक समय के कॉर्डिंग है में तीन बार एक दिन में खाना खाना है तो फिर सिख्छा में क्यूं कटवती करें यानि मैं आपको एक छोटा साइडवाइस दे रहा हूं कि आप जब भी पढ़े तो टाइम टेबल टाइम टेबल है जब भी पढ़े एक टाइम टेबल बना करपढ़े और अगर आप एक वीक स्टूडेंट है तो मैं आपको मिनिममें एड्वाइस दूँगा कि कम से कम छे गंटा पढ़ो जी अगर आप पढ़ने में तेज हैं बीक स्टूडेंट है तो आठ गंटा अगर आप पढ़ने में बहुत तेज है तो आप 6 गंटे पढ़ाई करो ठीक है यह मिनिमम है और सुबा चार बजे उठिये और रात में दस बजे सो जाईए कोई दिक्कत नहीं साड़े दस भी बज जाए तो चलेगा तो यह दूसरा है क पढ़ाई तो हर कोई करता है ठीक है अगर मेहनत से सिंपल सी बात है कि अगर मेहनत से इंसान बड़ा बन सकता है तो बोरीड होने वाला जो बोरीड होता है वो सबसे बड़ा इंसान बन जाए यानि मेहनत से बड़ा नहीं बनता है मेहनत के साथ साथ आपको एक गोल होना च प्रख्छोना चीज इसके लिए टाइम टेबल बनाना बहुत ज़रूरी है तो दूसरा दूसरा मैं आपको एड्वाइस दे रहा हूं कि आप एक टाइम टेबल बनाकर ठीक है कि दूसरा जो है एक टाइम टेबल बना कर कि कम से कम आठ घंटे नहीं तो छे घंटे पढ़ाई करें दो चीजे क्लियर है concept समझ में आ रहा है यह दो लक्षन हमेशा एक टॉपर स्टूडेंट पढ़ने वाले चात्रे बिल्कुल करते हैं और जो कमजोर चात्रे उसको क्या मतलब है ठीक है कैसे भी करना है किसी दरह से पास हो जाना है और यही रीजन है कि वो बच्चे ट्रॉस कर जाते एक सब्जेक में सब्जेक्ट में अब आईए तीसरा लक्षन जो सबसे प्रमुख लक्षन है जो सायद आपको बहुत काम दिल आएगा यह तीसरा लक्षन यह तीसरे Slim की बात करें जो सायद साधारेंता बहुत सारे बच्च करते हैं तीसरा जो है वही रेगुलारीटी हाँ इक24 क्या ब पढ़ाई जो है वो हर दिन किया करो जैसे देखिए इसमें मैं आपको एडवाइज दूंगा जैसे कोई बच्चा पढ़ रहा है रोज 10 घंटे ठीक है रेगुलार्टी और प्लस कम टाइम भी दीजिएगा तो चलेगा देखिए इसमें हम समझाएंगे आपको पूरा टिप्स के साथ कोई बच्चा पढ़ रहा है 10 घंटा और कोई बच्चा पढ़ रहा है 6 घंटा ठीक है तो आपको तो लग रहा होगा कि यह 10 घंटा वा अब बच्चा पढ़ने वहां का महुल हला अब मालीजे की चल रहा है अब वहां पर अपना किताब लेकर वैसे वैसे माब आपको दिखा रहें कि देखो मम्मी पढ़ने में कितना तेजे कितना मेनत कर रहें आप बताइए कोई फायदा होने वाला है कुछ नहीं मायन में ज परंतु सो प्रतिशत ध्यान देकर पड़े जी ध्यान से पड़े ठीक है कम पढ़े लेकिन सो प्रतिशत ध्यान से पड़े यानि आप अपनी पढ़ाई रेगुलर तो रखना ही रखना है हमने बहुत कम ताइम दीजिए पढ़ने पर कोई दिक्कत नहीं कोई प्रॉब्लम है ठीक है वह हमारा कहने का मतलब है कि आप कम पढ़िए लेकिन पूरा जब आप पढ़ने बैठते हैं तो सिर्फ पढ़ाई करिए जियां सिर्फ पढ़ाई करिए इसके अलाबा किसी और चीज पर ध्यान देना नहीं आपको ऐसा नहीं कि अगर आप फोन से ऑनलाइन सब्सक्राइब करेंगे सांटोक कर दो हैं रही नहींला क्किन डॉनर्णंशन के सब्सक्राइब करिए ऐससा क नहीं है कि कुछ नहीं पर None यह को तो चीजास यह सबसे इंपोर्टेंट टॉपिक में आपको बताने वाला हूं यह देखिए आप बहुत सारे बच्चे जब पढ़ना सुरू करते हैं तो उनको उनका सिलेबस तक नहीं पता होता है ठीक है सिलेबस के आधार पर पढ़ाई करे और साथी साथ मैं आपको इस वे और एडवाइज दूगा कि उस टॉपिक पर जादा ध्यान दे उस टॉपिक पर जादा ध्यान दे ज़्यादा, उस topic पर ज़्यादा ध्यान दे, जहां से अब से ज़्यादा प्रश्ण पूछे जाते हैं, सबसे ज़्यादा प्रश्ण पूछे जाते हैं, बहुत important topic मैं आपके screen पर मैंने रखा है, ठीक है, कि भई उस topic पर पहले तो मैंने बोला syllabus के आरहर पर पढ़ाई करिए कोशिस करिए कि जो आपके syllabus में है पहले उस topic को आप clear करिए हर तरीके से उस topic को clear करिए एक भी topic छूटना नहीं चाहिए मतलब syllabus के आधार पर अपनी पढ़ाई करें ऐसा नहीं कि पढ़ रहे तो पढ़ रहे हैं मैं पता ही नहीं कि हमार syllabus क्या है पहले syllabus तो देखिए पहले किताब है उलटिया में पढ़ना क्या है जिसे physics में आ गए है chemistry में आ गए तो हाँ बाई solid state पढ़ना है solid state में कितने question पूछे जाते हैं कितने marks के solid state में पूछे जाते हैं ठीक है? electrostatics में आ गए है organic chemistry आ गए, inorganic chemistry आ गए फीजिकल में के कुछ भी आ गए तो पहले syllabus तो देखिए पूछेगा कितना नमबर उसी के according अपनी पढ़ाई करिए ऐसा नहीं कि पढ़ रहे हैं तो पढ़ रहे हैं भाई सब जिदर चलदा हैं विदर चलेंगे जिसको खुद का कोई चिंता नहीं है इसा काम कभी कर नहीं सकता क्योंकि उसको पता है कि वह उस लायक नहीं है चलिए पाचवा और जो सबसे important topic that's like very important topic और यह पाचवा topic मैं आपको बोलूंगा कि सबसे ज्यादा important यह है कि आप previous years जी हाँ previous years question का solution करें यही काम तो भाई एक week student नहीं करता है वो भी कितने साल का कि पिछले दस साल का और हाँ अगर आपको लगता है कि यह exam के time करना सही रहेगा बहुत गंदी आदत है exam के time बहुत सारे चीजे करनी होती है जैसे जैसे समय नजदीक आएगा न दिल की धड़कन वैसे वैसे तेज हो जाएगे टक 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 वो करेगा तो वैसे में ना तो घर का रही है गाना तो घात कर रही है ठीक है वैसे condition में मैं आपको बोलता हूं कि previous years का जो solution है उसको एक्जाम के उपर मट ठालिए कि जब एक्जाम नजदीक आएगा तब करेंगे आप एक एक साल का one one year का एक एक साल का solution हर सप्ता करिए और दस सप्ता में खतम हो जाएगा आपका previous year solution और जब एक्जाम आएगा फिर उसका revision कर लिजेगा और यह सबसे बहुत important लच्छन और यह काम टौपर ही कर सकते हैं आप नहीं कर पाओगे अगर आप टौपर हो तो करो और साथी साथ आ आप जो है अभी मैं एक बात आपको बताने वाला हूं रुक जाओ ड्रीम क्लासेज जी हां ड्रीम क्लासेज ओफिशियल यह हमारा अप्लिकेशन है इसको इंस्टॉल करिए प्ले स्टोर से वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है और 2023 के लिए बैच जॉइन करिए आप करते हैं तो पूरी जिंदगी ड्रीम क्लासेज को कभी नहीं भूलेंगे और लगेगा कि यहां सफलताओं की और हम बढ़ रहे हैं विकास कर रहे हैं और फिर बाद में कहिएगा कि राहुल सर्ण ने जो पांच मुल मंत्र हमें दिया था उन मुल मंत्रों ने ऐसा कारनामा क कि अधिया है कि मैं बोट टॉपर हूं मैं डिस्टिक टॉपर हूं मैं गाउं पर होता है पीस तीस लड़के जब एक साथ गाहों से देते हैं और अगर आपका एक नंबर में रहता है तो अलगी सीच चपन इंच का सीना हो जाता है जी फूल के ठीक है अगर आप जिला टॉ करते हैं टॉपर का मतब इस टॉपर ही नहीं होता है टॉपर का मतब भाई देल से मन से भी टॉपर बने यहां भाई हमने बहुत अची पड़ाई की है तो यह पांच मुलमंत्र में दे देता हो गरा यह वीडियो अप लाश्ट तक देखें कुईज जरूर करिए अभी से लोगों का गुरूप बनाई यह ठीक है और छोटे से कमरे में बैठ के आराम से मौकिक बातचीत करिए जो टॉपिक हो चुका है उसके बारे में बात करिए कि इस टॉपिक में ऑब्जेक्टिब एंसे क्यूंस का कुईज करवाई ए शॉट कोशन का कुईज करवाई एक ता एक बार इस नंबर पर आप कॉल भी कर सकते हैं अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो कोई कोर्स बगारा लेना हो और यह हमारा अप्लिकेशन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो अप्लिकेशन है पहला लाइप पढ़ने के लिए दूसरा रिकॉर्डेट पढ़ने के लिए ओक बाइ टे कर